Welcome to PRIASH EDUCATION. मेरा नाम है शशांक और आज के वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, आज हम पढ़ेंगे वॉइस के बारे में, ठीक है। इसी को हम एक्टिव पैसिव भी बोलते हैं, ठीक है। लोग कहते हैं कि यार एक्टिव पैसिव इस एग्जाम में आया था, पाँच नंबर का, दस नंबर का, पंद्रह नंबर का। तो एक्टिव पैसिव है क्या? वो एक्चुअली कहना चाह रहे हैं कि यार वॉइस, वॉइस के बारे में बोलना चाह रहे हैं, बट आजकल इसको एक्टिव पैसिव के नाम से जाना जा रहा है। तो देखिए वॉइस इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है हर एग्जाम में। जिस भी, जिस किसी भी एग्जाम में इंग्लिश आती है उसमें ऐसे समझ लीजिए कि कम से कम पच्चीस परसेंट उसमें वॉइस के क्वेश्चन होते ही होते हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। या तो आपको आ जाएगा कि सीधे सीधे आप वॉइस चेंज करके दिखा दो उसके अंदर, या फिर आएगा कुछ वॉइस चेंज से रिलेटेड कुछ एरर्स दिए रहेंगे उनको आपको डायरेक्ट करना पड़ेगा। तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं उसमें और काफ़ी अच्छा वेटेज होता है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फिर अपनी वीडियो। अच्छा ठीक है, वॉइस के लिए ना एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको टेंसेस की क्लैरिटी होनी चाहिए। मतलब ऐसा नहीं होगा कि अगर आपको टेंसेस नहीं आता है तो आप वॉइस कर जाओगे, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। अगर आपको वॉइस अच्छे से अगर सीखनी है तो उसके पहले आपको टेंस अच्छे से आने चाहिए। तो अगर आपने टेंस की वीडियो नहीं देखी है तो मैं बोलूँगा कि पहले आप टेंस की वीडियो देख के आ जाओ, मैं उसका जो लिंक है आई बटन पे लगा दूंगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, तो वॉइस बेसिकली होता है कि एक्टिव पैसिव जो सुनते हैं हम एग्जाम्स में जो आता है या फिर जो हमने बचपन में पढ़ा था वो एक्चुअली क्या था, वो वो एक्चुअली बताता है कि यार कि कोई भी काम जो है वो एक्चुअली हुआ है, ठीक है, या फिर किसी ने किया है। बात समझ में आ रही है? थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ये चीज़, चलो फिर कोशिश करता हूँ मैं, ठीक है। क्या होता है ना, ये बेसिकली बताता है कि यार जो सेंटेंस में जो अपना सब्जेक्ट है ना, जो सब्जेक्ट है अपना, उसने कोई काम किया है या उसके ऊपर कोई काम हुआ है, ठीक है। अगर सब्जेक्ट ने कोई काम किया होता है तो उस, उस ऐसे सेंटेंस को बोलते हैं हम एक्टिव सेंटेंस, ठीक है। और अगर सब्जेक्ट के, सब्जेक्ट पे कुछ काम किया होता है तो हम उसको बोलते हैं पैसिव सेंटेंस। एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे the hunter killed the lion. अपने को पता है कि आप देखो द हंटर ये सब्जेक्ट है। देखो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट में क्या डिफरेंस होता है। सब्जेक्ट होता है जो मेन कैरेक्टर होता है जो काम कर रहा होता है, ठीक है, और ऑब्जेक्ट जो काम हुआ होता है उसे ऑब्जेक्ट बोलते हैं, ठीक है। सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट ये दो चीजें होती हैं। तो अपना जो यहाँ पे हंटर है, the hunter kill the lion, तो अपना हंटर जो है ये सब्जेक्ट है, देख के समझ में आ रहा है। आप देखो सब्जेक्ट ने यहाँ काम किया है, ठीक है, जो अपना हंटर है उसने लायन को मारा है, तो सब्जेक्ट ने काम किया है, तो ये अपना active voice, ठीक है। अब अगले सेंटेंस में क्या है, the lion was killed by the hunter. अब देखो, अब यहाँ पे क्या है, द लायन अपना सब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अब देखो इस लायन के ऊपर काम हुआ है, कुछ डिफरेंस समझ में आ रहा है। यहाँ पे क्या हुआ है, the lion was killed by the hunter. Hunter ने मारा किसको, लायन को। अब यहाँ पे हंटर अपना सब्जेक्ट नहीं है, अपना जो सब्जेक्ट है वो लायन है, ठीक है। तो लायन पे काम हुआ है, एक्शन जो है लायन पे हुआ है, ठीक है। तो ऐसे सेंटेंस को हम कहते हैं पैसिव सेंटेंस।
ठीक है, या फिर passive voice. चलिए डेफिनेशन मैंने बता दिया आपको। Voice is the form of the verb which shows whether the subject acts और is acted upon. मतलब जो अपना सब्जेक्ट है उसने काम किया है, एक्शन किया है, या उसके ऊपर कोई काम हुआ है, या फिर उसके ऊपर कोई एक्शन किया गया है क्या, ठीक है। जैसे अब, अ, when subject is the doer, मतलब जो सब्जेक्ट अपना डूअर होता है उस केस में उस सेंटेंस को हम बोलते हैं active voice. और अगर सब्जेक्ट के ऊपर कोई काम होता है, when subject is acted upon, यहाँ मतलब है एक्टेड अपॉन का मतलब कि सब्जेक्ट के ऊपर जो कभी कोई काम होता है तो ऐसे सेंटेंस को हम कहते हैं passive voice, ठीक है। डेफिनेशन क्लियर हुआ, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए इसके अंदर, ठीक है। चलिए अब रूल्स के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं कि क्या रूल्स होते हैं चेंज करने के लिए, ठीक है। आता है ना सेंटेंस कि आता है कि change the sentence, change the voice of this sentence या कन्वर्ट इनटू passive sentence या active sentence, तो उसको कुछ करने के लिए ना, उनको सॉल्व करने के लिए कुछ बेसिक रूल्स हैं, थोड़ा उसको हम देख लेते हैं एक करके, ठीक है। ज़्यादा नहीं है, दो तीन ही है, बहुत सिंपल से हैं, बट ये आपको पता होना चाहिए, आपने बचपन में पढ़ा होगा, बट खैर अब क्या कहें। चलिए rules for changing active voice into passive voice. देखो तो पहला रूल क्या बोलता है, the object in the active voice becomes the subject in the passive voice. अब इस सेंटेंस से कुछ समझ में नहीं आएगा, अब इसको हम एग्जाम्पल से देखते हैं। जैसे active voice में देखो, एक active voice में एक सेंटेंस है, the hunter kill the lion, ठीक है। अब जब ये पैसिव में बनेगा तो क्या बनेगा, the lion was killed by the hunter, ये इसका पैसिव। अब उसको कैसे मैंने कन्वर्ट किया है ये मैं अगले स्लाइड में बताऊंगा कि कैसे इसको मैंने एक्टिव से पैसिव में कन्वर्ट किया। अभी के बस जान लो कि ये जो अपना लाइन है ये इस पर्टिकुलर लाइन का पैसिव फॉर्म है, ठीक है। इस पर्टिकुलर लाइन का पैसिव फॉर्म ये है, the lion was killed by the hunter. अब इसमें देखो हो क्या रहा है, जो सब्जेक्ट जो अपना active voice में जो सब्जेक्ट था, ठीक है, जो भी अपना सब्जेक्ट था active voice में वो अपने passive voice में ऑब्जेक्ट बन जाता है, ठीक है। और जो अपना ऑब्जेक्ट होता है active voice में वो अपना सब्जेक्ट बन जाता है passive voice में, ठीक है। इंटरचेंज हो जाते हैं आपस में, ठीक है, एक्टिव से पैसिव, ठीक है, और पैसिव से एक्टिव में क्या होता है, पहले जो अपना, अ, जो अपना सब्जेक्ट है एक्टिव में वो हो जाता है ऑब्जेक्ट, और जो अपना ऑब्जेक्ट होता है एक्टिव में वो हो जाता है पैसिव में बन जाता है क्या, सब्जेक्ट। चलिए, तो ये अपना पहला रूल है, और ये अपना सेकंड रूल भी यही है, सेम ही है। The, the subject in the active voice becomes object in the passive voice preceded by the preposition by, ठीक है। मैं बताया ना मैंने, जब पैसिव में कन्वर्ट करेंगे तो जो अपना पहला जो अपना सब्जेक्ट होगा एक्टिव का वो ऑब्जेक्ट बन जाएगा यहाँ पे, और उसके पहले बाई का यूज करेंगे हम, ठीक है, preceded with the word by, ठीक है, बाई एक प्रीपोजिशन है। अब वो, आ, जो ऑब्जेक्ट होगा उसके आगे हम बाई लगा देंगे, ठीक। अब कैसे ये होता है, कैसे चेंजेस होते हैं इसके हम देखेंगे। और देखो कभी भी act-, अ, जब वॉइस चेंज करते हैं हम एक्टिव टू पैसिव कन्वर्ट करते हैं तो हमेशा हम वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करते हैं, ठीक है। अब वर्ब की थर्ड फॉर्म जिसे नहीं पता क्या होता है बता दूं मैं, वो होता है जैसे सपोज हम बोलते हैं ना सी, सॉ, सीन, तो ये अपना जो सीन है ना ये अपना वर्ब थ्री फॉर्म है किसका, सी का। बात समझ में आई। वैसे ही गो, वेंट, गन, ये सुना है ना आपने? तो जो ये अपना ये गन है ये गो का वर्ब थ्री फॉर्म है, मतलब ये गो जो है ये अपना वर्ब वन है, ये वर्ब टू है, ये वर्ब थ्री है, ठीक है। तो यार ध्यान रखिएगा एक चीज बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखिएगा कि एक्टिव से अगर हम कन्वर्ट कर रहे हैं passive voice में, हमेशा सिर्फ एक ही वर्ब हम यूज करते हैं हम, जिसका नाम है वर्ब थ्री, और इसे ही पास्ट पार्टिसिपल भी कहते हैं, ठीक है। तो कभी भी अगर आपको एरर डिटेक्शन करना है, Sentence Improvement करना है, तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस में ना बहुत आराम से पकड़ सकते हो कि यार क्या गलती है सेंटेंस में और कहाँ गलती है। कैसे पकड़ोगे आप? बस आपको वॉइस पे फोकस करना है कि यार वॉइस की कौन सी फॉर्म यूज़ की गई है, ठीक है। अगर चार ऑप्शन दिए हुए हैं और किसी एक ऑप्शन में अगर आपको दिखता है कि यार वॉइस की कोई सेकंड या फर्स्ट फॉर्म यूज़ की गई है उस सेंटेंस में, और वो एक्टिव अगर उसको पैसिव में कन्वर्ट किया गया और लेकिन फिर भी अगर यूज़ किया गया है वर्ब की सेकंड या फर्स्ट फॉर्म, तो आप उसी सेंटेंस को समझ जाओगे कि यार गलत है, क्योंकि रूल कहता है कि जब भी आप किसी सेंटेंस को एक्टिव से पैसिव कन्वर्ट करोगे तो आप हमेशा उस वर्ब की जो वर्ब है उस लाइन में उसकी हम थर्ड फॉर्म यूज करेंगे, पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म या फिर वर्ब थ्री फॉर्म, ठीक है। वर्ब थ्री और पास्ट पार्टिसिपल एक ही चीज है, ठीक है। तो वर्ब थ्री की फॉर्म यूज करेंगे, ठीक। एग्जाम्पल जैसे क्या है, जैसे मैं बताया ही स्टोल माई बुक्स, अब इसका पैसिव कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा my books were stolen by him, ठीक है। अब जैसे हमने यहाँ पे स्टोल, स्टोल का वर्ब थ्री होता है स्टोलन, ठीक है, स्टोल का वर्ब थ्री होता है स्टोलन, ठीक है। इसको हमने कन्वर्ट किया हम। अब यहाँ पे कैसे, यहाँ पे वेयर हमने आर से यहाँ, सॉरी यहाँ पे हमने वेयर कैसे ऐड कर दिया, ठीक है, बाई कैसे ऐड किया, कैसे नहीं ऐड किया, ये हम जानेंगे। बट फिलहाल के लिए ये जान लो कि कभी भी हम जो वर्ब का कन्वर्जन होता है एक्टिव टू पैसिव में, वो हमेशा फ्रॉम गिवन वर्ब जो भी हो उससे हम कन्वर्ट करेंगे वर्ब थ्री में, ठीक है। लास्ट में पैसिव में हमेशा वर्ब थ्री की फॉर्म रहेगी। चलिए, अच्छा ये टेबल काफी बड़ी सी टेबल दिख रही है आपको, आप सोचोगे कि यार क्या है इतना बड़ा सा टेबल, कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, ये बस ऐसे समझिए कि ये फॉर्मूला है। जैसे हम मैथ्स के फॉर्मूला होते हैं ना, फॉर्मूला हम रटते हैं, तो ये फॉर्मूला है, बट फर्क इतना है कि आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल रटने की ज़रूरत नहीं है। ये आप एक से दो बार देखोगे आपको समझ में आ जाएगी। प्लस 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 अगर आप थोड़ा सा प्रैक्टिस भी करते हो, रिवाइज करते हो, कैसे रिवाइज करोगे आप? आप एक सेंटेंस उठाओगे, ठीक है, उसको कन्वर्ट करोगे अलग अलग फॉर्म्स में। कैसे करेंगे हम देखते हैं अगले, ठीक है। चलिए चलिए देखते हैं फिर कैसे हमको चेंज करना है। अब जैसे मान लीजिए एक सेंटेंस है ही राइट्स ए लेटर। अब ये क्या, ये है सिंपल प्रेजेंट में। टेंसेस में मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि कौन से सेंटेंस में कौन सा टेंस हमको कैसे पकड़ना है, ये मैंने वीडियो बना रखी है, नहीं देखा है तो आपने देख, देख लीजिए, और आपको समझ में आ गया, आपने देख लिया है तो बहुत बढ़िया। चलिए, तो एक सेंटेंस है ही राइट्स अ लेटर। अब इसको आपको कन्वर्ट करना है इसके पैसिव फॉर्म में, ठीक है। कैसे करें, कैसे करेंगे इसको देखते हैं। पहले तुमको आइडेंटिफाई करना है कि सेंटेंस क्या है। अगर हमने जैसे ही हमने सेंटेंस आइडेंटिफाई कर लिया कि कौन सा टेंस है, अब हम आगे बढ़ेंगे। कैसे बढ़ेंगे देखो, कभी भी कन्वर्ट करना है सिंपल प्रेजेंट को, तो हम कैसे यूज करेंगे, हम यूज करेंगे देखो इज या एम या आर प्लस वर्ब थ्री।
एग्जाम्पल से देखते हैं, ही राइट्स अ लेटर। तो सबसे पहले हम जो अपना ऑब्जेक्ट था active voice में उसको हम यहाँ पे सब्जेक्ट बना देंगे, ठीक है। अ लेटर यहाँ पे पहले क्या था, ये अपना ऑब्जेक्ट था, पैसिव में ये क्या बन जाएगा, ये सब्जेक्ट बन जाएगा, ठीक है। एज इट इज लिखा हमने अ लेटर, उसके बाद या तो इज या तो एम या तो आर। इज यहाँ पे क्योंकि अ लेटर मतलब सिंगल चीज है, एक चीज है यहाँ पे, और ये प्रेजेंट का बात हो रही है तो यहाँ पे क्या यूज करेंगे, इज यूज करेंगे। तो अ लेटर इज, और राइट्स का वर्ब थ्री फॉर्म होता है रिटर्न, ठीक है। उसके बाद प्रीपोजिशन हमने लगाया बाई, और ही चेंज हो जाएगा हिम के अंदर, ठीक है। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लगता है स्टार्टिंग में ये, बट जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करोगे आप, आपको धीरे धीरे चीज़ें आती रहेंगी, बट आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए फिर से देखते हैं कैसे कन्वर्ट करेंगे हम ही राइट्स अ लेटर को कैसे कन्वर्ट करेंगे। पहले हमने ऑब्जेक्ट को उठाया, यहाँ बनाया इसको सब्जेक्ट passive voice में, इसको बनाया सब्जेक्ट अ लेटर। उसके बाद अब ये लेटर सिंगुलर है और ये प्रेजेंट की बात हो रही है, इसलिए यहाँ पे इज लगाएंगे। अगर यहाँ पे पास्ट की बात होती तो वॉज लगाते, ठीक है। और अगर ये लेटर्स होता, एक से ज़्यादा लेटर होते तो हम यहाँ पे आर यूज करते, ठीक है। बात समझ में आई, इज कब यूज करना है, एम कब यूज करना है, आर कब यूज करना है, ठीक है। चलिए उसके बाद राइट की हमने थर्ड फॉर्म यूज की रिटर्न, और उसके बाद बाई यूज लगाया और हिम, ही चेंज हो जाता है हिम के अंदर, ठीक है। चलिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस के लिए देख लेते हैं। इसके लिए एक सेंटेंस है, he is writing a letter. कैसे कन्वर्ट करेंगे, a letter is being written by him, ठीक है। यहाँ पे हम लगा देते हैं बीइंग लगा देते हैं। जब भी कंटिन्यूअस की बात हो हम बीइंग जरूर यूज करेंगे इसके पैसिव फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए। तो ये क्या हो जाएगा, he a letter is written by him. यहाँ वर्ब की वही फॉर्म रह गई, वर्ब थ्री फॉर्म रह गई, ठीक है। पहले वर्ब थ्री थी, इसको सॉरी वर्ब वन थी, यहाँ पे वर्ब I N G इसको कहते हैं, तो ये वाली कन्वर्ट हो गई वर्ब थ्री। कभी भी याद रखिएगा, मैंने पहले बताया था कि वर्ब की कोई भी फॉर्म हो एक्टिव, active sentence में कन्वर्ट जब हो जाएगी पैसिव में तो हमेशा वर्ब थ्री ही बनेगी, वर्ब थ्री के अलावा कुछ नहीं बन सकती वो, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, a letter is being written by him. Present perfect में क्या होगा, इसका फॉर्मूला होता है हैज या have plus been plus verb three, ठीक है। कुछ नहीं याद रखना, बस आपको बस एक बार, ठीक है, गो थ्रू होना है पूरे पूरे रूल से और प्रैक्टिस करना है। अब इसको याद करने की कोशिश मत करना, याद करोगे तो फिर फंस जाओगे एग्जाम में। ऐसे आपको बस क्वेश्चन, आपको लाइन उठाना है और पर्टिकुलर एक सेंटेंस को आपको जितने भी यहाँ पे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात ही हैं, बहुत ज़्यादा, ज़्यादा नहीं है, सातों फॉर्म में आपको सेंटेंस को कन्वर्ट करना है। जैसे मैंने यहाँ कन्वर्ट किया है, एक सेंटेंस उठाया मैंने और इसको सातों फॉर्म में मैंने बारी बारी से कन्वर्ट किया। तो सेम आपको भी करना है, कोई भी एक सेंटेंस उठाइए आप, ठीक है, सिंपल सा कोई भी सेंटेंस उठाइए और उसको आप सातों फॉर्म में कन्वर्ट करिए। एक दिन करिए, दो दिन करिए, तीन दिन करिए, चार दिन करिए, पाँच दिन करिए। गलती करोगे आप, स्टार्टिंग में गलती करोगे, पहले दिन गलती होगी, दूसरे दिन गलती होगी, तीसरे दिन गलती होगी। हो सकता है पहले दिन आप सात में से हो सकता है आप तीन ही सही कर पाओ, अगले दिन हो सकता है आप चार सही कर पाओ, अगले दिन हो सकता है आप दोबारा दो सही कर पाओ, ठीक है। बट जैसे जैसे आप करोगे, जैसे जैसे आपको आएंगी चीज़ें, आप कॉन्फिडेंट होते जाओगे और आपकी पकड़ अच्छी हो जाएगी, ठीक है। गलतियां करोगे तो आप सीखोगे कि यार मैंने क्या गलती की, मैंने कौन सा फॉर्मूला मिस कर दिया, ठीक है। और अक्सर गलती यहाँ पे होती है, यहाँ पे गलती क्या गलती होती है कि वर्ब की जो फॉर्म होती है वो हम गलत लगा देते हैं, ठीक है, और या फिर जितनी रूल्स है ना इसको फॉलो नहीं करते हम, ठीक है। ये दो मेन गलतियाँ होती है, तो इनको आप ध्यान रखोगे तो कभी भी आप, चलिए एक और एग्जाम्पल से समझते हैं हम, ठीक है। पास्ट कंटिन्यूअस को मैं कन्वर्ट करता हूँ, ठीक है। एक सेंटेंस है he was writing a letter, ये है पास्ट कंटिन्यूअस का काम, पहले चल रहा था। कब चल रहा था एग्जैक्टली वो टाइम फ्रेम नहीं पता, बस इतना पता है कि पास्ट कंटिन्यू पहले ये पास्ट में चल रहा था। कैसे कन्वर्ट करेंगे, ये अपना जो अपना जो अपना ऑब्जेक्ट था एक्टिव में सो लिया है हम यहाँ पे, बनाया इसको सब्जेक्ट, क्या हो गया अ लेटर। फिर देखिए या तो वॉज या तो वेयर, एक से ज़्यादा है तो वेयर, एक है तो वॉज, यहाँ पे लेटर एक है तो क्या यूज़ करेंगे वॉज। फिर क्या है बीइंग, बीइंग यहाँ पे लगाया, और राइटिंग जो थ्री फॉर्म होती है रिटर्न होती है, फिर बाय हिम, तो ये क्या हो जाएगी a letter was being written by him. तो एज इट इज आपको यहाँ पे जो रूल्स है फॉर्मूला है इसको ध्यान रखते हुए यहाँ पे फ्रेमिंग करना है, ठीक है। कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, ईजी है, बस प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है आपको और कुछ नहीं। पास्ट परफेक्ट का क्या रहेगा, ये जैसे एग्जांपल एक question, he had written a letter, convert कैसे करेंगे, ये हो जाएगा a letter had been, had और बीन एक साथ लगाया, हैड बीन, वर्ब थ्री की फॉर्म रिटर्न और फिर बाय हिम, ठीक है। क्लियर हुई, अच्छे से बता दिया मैंने प्रॉपरली। अब आपका काम है इसको प्रैक्टिस करना। प्रैक्टिस कैसे करोगे आप, कोई भी बुक उठाओ, कोई भी क्वेश्चन उठाओ प्रीवियस ईयर, ठीक है, आइडेंटिफाई करने की कोशिश करो कि यार इसमें से किस तरह के क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठाओ और उसमें से गलतियां ढूंढो। एक बार आपकी टेंस की आप वॉइस की आपकी पकड़ अच्छी हो जाएगी तो आप गलतियां ढूंढना भी स्टार्ट कर दोगे, लेकिन पहले आपको कन्वर्जन आना चाहिए वॉइस का, from one form to मतलब active form to passive form, ये आपको कन्वर्ट करना आना चाहिए। अच्छे से करो आप, आराम से कर जाओगे, बस प्रैक्टिस करते रहो। एक सेंटेंस लो, सातों फॉर्म में आप कन्वर्ट करो बारी बारी से, आराम से कर जाओगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। आ, अगर आप पीडीएफ चाहिए इस पूरे के पूरे रूल्स की और जितने मैंने नोट्स अभी दिया है, पीडीएफ आपको मिल जाएगी Telegram Channel पे, वहाँ से आप ले सकते हो। और ये पीडीएफ नहीं, इसके अलावा भी मान लीजिए करंट अफेयर से रिलेटेड जो भी आजकल चीज़ें चल रही हैं, स्टैटिक जीके की चीज़ें, ठीक है, सबकी कंपाइलेशन वहाँ पे पीडीएफ डालता हूँ मैं Telegram Channel पे, अगर आपको चाहिए तो वहाँ पे ले सकते हैं आप, ठीक है। आ, इस वीडियो में इतना।